2022-23 का class 10th का गृह विज्ञान का ये मॉडल पेपर है। फ्रेंड्स, अगर आप बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि यही ऐसे ही आपके बोर्ड एग्जाम में कुछ पेपर आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का बोर्ड एग्जाम का मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम यानी कि आपका प्रश्न पत्र। यहाँ पे है प्र-, प्रतिदर्श प्रश्न पत्र 2022-23 का है, कक्षा 10 का है, गृह विज्ञान का है। पूर्णांक आपका यहाँ पे 70 नंबर का दिया रहेगा और समय दिया रहेगा कि मात्र 3 घंटे और 15 मिनट का, यानी 3 घंटे आपको एग्जाम देने होते हैं, 15 मिनट आपको प्रश्न पत्र पढ़ना होता है। नोट यहाँ पे आपको दिया है, प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। सामान्य निर्देश फर्स्ट, यानी कि आपका फर्स्ट क्या है कि सभी प्रश्न करना आपको अनिवार्य है। फर्स्ट दिया है। सेकेंड, यह प्रश्न पत्र दो खंडों अ तथा ब में विभाजित है, यानी खंड अ में आपका बहुविकल्पी प्रश्न आ जाएगा और खंड में ख-, खंड ब में आपके क्वेश्चंस आंसर यानी 2 नंबर, 5 नंबर, 10 नंबर के क्वेश्चन आंसर आ जाएंगे। थर्ड है, ओ एम आर सीट पर उत्तर पुस्तिका अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटे नहीं तथा इरेजर यानी व्हाइटनर आदि का प्रयोग न करें। खंड ब है यानी 50 अंक का है, यानी खंड ब आपका जो दिया रहेगा वो 50 अंक का दिया रहेगा और खंड अ जो दिया रहेगा वो आपका 20 नंबर का दिया रहेगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आपके क्वेश्चंस और आंसर्स। खंड अ है, निम्नलिखित प्रश्नों के प्रत्येक के चार चार वैकल्पिक उत्तर दिए गए हैं, उनमें से केवल आपको एक सही है उस पर आपको निशान लगा के ओ एम आर सेट में आपको भरना है। यहाँ पे आपको देख दिया गया है एक इंटू बीस, यानी कि सारे एक एक नंबर के क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। फर्स्ट है, शरीर में जल की लगभग प्रतिशत मात्रा होती है, यानी कि 70% होती है या 100% होती है, 90 होती है या 40 होती है। एक सही है उस पर आप सही का निशान लगा दीजिए। सेकेंड है, निम्न में से सबसे सुरक्षित चेक है, यानी कि निम्न में से सबसे सुरक्षित चेक है वाहक, क्रॉस चेक, दोनों और इनमें से कोई नहीं। थर्ड है, मिल्टन क्लॉथ का कपड़ा होता है, रोएदार ऊनी, मोटा या रेशमी या सूती होता है। चौथा है, पारिवारिक बजट बनाने का उद्देश्य है बजट करना, व्यय पर नियंत्रण करना, आय का ज्ञान, उपर्युक्त सभी। पांचवा है, 20 मीटर कपड़े का दाम 300 है तो 1 मीटर कपड़े का मूल्य कितना होगा? 150 रुपये होगा यानी 150 रुपये होगा या 15 रुपये होगा, 40 रुपये होगा या फिर आपका 20 रुपये होगा। जो आज सही हो आप निशान लगा दीजिएगा। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो पारिवारिक बजट है, यानी कि जो आपका पारिवारिक बजट दिया है, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से आपको लॉन्ग आंसर, शॉर्ट आंसर या फिर दीर्घ उत्तरी सब आते हैं, आप जरूर देख लीजिएगा।
छठवां है, निम्न में से कौन सा रोग अशुद्ध जल से नहीं फैलता है? हैजा, अतिसार, तपेदिक, मोतीझरा। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। सूती तंतु प्राप्त होता है रसायनों से, पशुओं से, वनस्पति से, इनमें से कोई नहीं। आठवां है, चेचक रोग फैलता है जल द्वारा, रक्त द्वारा, वायु द्वारा या फिर आपका भोजन के द्वारा। ठंडे स्पंज में क्या प्रयोग करना चाहिए? बर्फ का पानी, बर्फ, ताज़ा पानी या घुली हुई बर्फ का पानी। दसवां है, अम्लीय वर्षा किन गैसों के कारण होती है? सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है, नाइट्रोजन ऑक्साइड के कारण होती है या फिर दोनों होती है या फिर कार्बन डाइऑक्साइड के अनुसार होती है। ग्यारहवां है, रुधिर की शुद्धि किस अंग में होती है? पाचन में होती है, फुफ्फुस में होती है, हृदय में या फिर त्वचा में। बारहवां है, प्याज की मुल्टीस बांधने चाहिए मोच पर, चोट पर, फोड़े पर या फिर सभी पर। तेरहवां है, भोपाल दुर्घटना किसका उदाहरण है? वायु प्रदूषण का है, जल प्रदूषण का है, ध्वनि प्रदूषण का है, रेडियोधर्मी का है। चौदहवां क्वेश्चन है, क्षय रोगी के भोजन में किसकी मात्रा अधिक होनी चाहिए? यानी जो क्षय रोगी के जो भोजन होता है उसमें किस चीज़ की मात्रा सबसे अधिक करके होनी चाहिए? प्रोटीन का, वसा का, कार्बोज का, विटामिन का। जो फ्रेंड्स आपको ऑप्शन सही लगे उस पर सही का निशान लगा दीजिए। नेक्स्ट आते हैं, पंद्रहवां है, कृत्रिम श्वसन क्यों दिया जाता है? श्वसन तंत्र को उत्तेजित करने के लिए, श्वसन को पुनः शुरू करने के लिए, दोनों के लिए और किसी के लिए नहीं। सोलहवां है, निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? Vitamin C, vitamin A, vitamin D और विटामिन के। सत्रहवां है, एक सामान्य व्यक्ति की नाड़ी गति लगभग होती है चौदह बार, सोलह, साठ बार, बहत्तर बार या फिर नब्बे बार। अठारहवां क्वेश्चन है, अतिसार रोग में रोगी के शरीर में कमी हो जाती है, किस चीज़ की कमी होती है? अतिसार रोग में वसा की होती है या प्रोटीन की होती है, कार्बोज की होती है या फिर जल की होती है। उन्नीसवां है, अस्थिभंग में अत्यधिक रक्तस्राव को रोकने में किस विधि का प्रयोग करना चाहिए? बर्फ लगना, दबाव डालना, टूर्निकेट या फिर कोई नहीं। बीसवां है, एक स्वस्थ व्यक्ति का स्वास्थ्य गति प्रति मिनट होती है सोलह से अठारह बार, बीस से पच्चीस बार, पच्चीस से तीस बार या फिर तीस से पैंतीस बार। खंड ब है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, यानी प्रश्न संख्या 21 से 26 अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर अधिकतम 25 शब्दों में ही आपको लिखना है, यानी कि आपका ये शॉर्ट आंसर है। दो क्वेश्चन आपको करना है जिसमें से आपको छः छः नंबर दिए गए हैं। पारिवारिक बजट किसे कहते हैं, ये जो टॉपिक है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पारिवारिक बजट किसे कहते हैं, बाईसवां क्वेश्चन है जो कि शॉर्ट आंसर में आता है, यानी आपको केवल 25 शब्दों में देना है, यानी दो लाइन केवल राइट करना है। बाईसवां है, ओजोन परत का क्या महत्व है, यानी जो ओजोन परत है उसका क्या महत्व है। तेईसवां है, कपड़ा काटने से पहले लेना क्यों आवश्यक है, यानी कपड़ा से काटने से पहले माप लेना क्यों आवश्यक होता है। चौबीसवां है, भोजन पकाने के उद्देश्य समझाइए, यानी भोजन पकाने के जो उद्देश्य होते हैं आप उसे समझाइए। पच्चीसवां क्वेश्चन है, दवा पिलाते समय किन बातों का ध्यान रखेंगे। छब्बीसवां क्वेश्चन है, तापमान लेते समय दो सावधानियों को लिखिए, यानी तापमान जब लेते हैं हम तो उस समय में कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए वो हमें दो राइट करना है। अब आता है लघु, यानी उससे भी थोड़ा सा अगर वो दो लाइन में लिखेंगे तो आपको ये चार लाइन में पांच लाइन में राइट करना है, ठीक है। यानी कि आपका जो पेज रहेगा उसमें से पाँच छः लाइन अगर आप राइट कर देंगे तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। चार क्वेश्चन दिया है जो कि पाँच पाँच नंबर का है। पांचवा सत्ताईसवां है, पासबुक व चेकबुक में क्या अंतर है, पासबुक और चेकबुक में क्या अंतर होता है। अट्ठाईसवां है, हड्डियों के टूट व मोच में होने वाले प्राथमिक उपचार का वर्णन कीजिए, यानी जब हड्डियां टूटती हैं तो उस मोच पर हमें क्या, हम पहला उपचार क्या करते हैं वो हमें वर्णन करना है। वर्णन करने का मतलब आपको सात आठ पेज में राइट कर देना है। उनतीसवां है, तंबाकू पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक क्यों है, यानी जब तंबाकू जो पीना होता है वह स्वास्थ्य के लिए हानिकारक क्यों होता है। तीसवां है, भोजन पकाने की सर्वोत्तम विधि का वर्णन कीजिए, यानी जो भोजन पकाने की जो सर्वोत्तम विधि होती है उसका हमें वर्णन करना है। इकतीसवां क्वेश्चन आता है, प्रतिरोधक क्षमता को बताइए, यानी कि उस प्रतिरोधक क्षमता को बताना है। और उनतीसवां साथ छूट गया तो तंबाकू पीना स्वास्थ्य के लिए क्यों हानिकारक होता है, ठीक है। ये आपके चार क्वेश्चंस रहे, आप जरूर इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नेक्स्ट आते हैं, अब सबसे लास्ट क्वेश्चन आपका बनता है दीर्घ, यानी सबसे बड़ा। आप जितना चाहें, यानी कि आपके कॉपी में जितना भी पेज बचा रहे उसमें आपको राइट करने के लिए आता है कि लॉन्ग आंसर आप राइट करते रहिए करते रहिए, जितना अच्छा आप राइट करेंगे क्वेश्चन डाल डाल के उतने ही अच्छे आपको नंबर आपके बोर्ड एग्जाम में मिलेंगे। यानी निर्देश दिया है यहाँ पे। प्रश्न संख्या बत्तीस से चौंतीस तक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न थे। प्रश्न बत्तीस व तैंतीस के विकल्प दिए गए हैं, प्रत्येक प्रश्न के एक ही विकल्प का उत्तर लिखना है, यानी प्रत्येक प्रश्न के उत्तर सौ शब्दों के अंतर्गत ही लिखिए, ठीक है। यानी कि आपको ये भी अच्छा दिया है कि सौ यानी कि सौ वर्ड से ज़्यादा न हो। बत्तीसवां क्वेश्चन है, पारिवारिक आय का क्या अर्थ है? पारिवारिक आय का प्रकार एवं विभिन्न स्रोतों का वर्णन कीजिए। यानी जो अथवा है, अथवा में क्या होता है कि अथवा एक ऑफर में मिलता है, यानी कि अगर आपको एक क्वेश्चन ना आए, अगर आपको नीचे वाला क्वेश्चन आ रहा हो तो इसमें से आपको केवल एक करना होता है। इतना अच्छा आपको पेपर बना के देते हैं बोर्ड एग्जाम वाले। यानी कि बत्तीसवां है, पारिवारिक आय का क्या अर्थ है? पारिवारिक आय का प्रकार एवं विभिन्न स्रोतों का वर्णन कीजिए। अथवा दिया है, गृह गणित क्या है, इसके महत्व को सविस्तार समझाइए। यानी गृह गणित क्या होता है, इसके महत्व को सविस्तार को समझाइए। तैंतीस है, तैंतीसवां क्वेश्चन आता है आपका, घर में सिलाई करने से गृहिणी को क्या लाभ होता है? एक गृहिणी के लिए इसका ज्ञान होना क्यों आवश्यक है? या फिर अथवा दिया है, नाप लेने की विधियों का सविस्तार वर्णन कीजिए। ये तो ये आपका जो बोर्ड एग्जाम की ये जो पेपर है बहुत ही अच्छा पेपर है। अगर आप चाहें तो आप राइट करेंगे और आपको पूरा पूरा का पूरा सत्तर में सत्तर नंबर मिल ही जाएगा। यानी कि सारा सिलाई कढ़ाई दिया है, यानी घर पे जो आप करते हैं वही सब आपके बोर्ड एग्जाम में उठा के डाल दिया है। तैंतीसवां है, घर में सिलाई करने से गृहिणी को क्या लाभ होता है? एक गृहिणी के लिए इसका ज्ञान होना क्यों आवश्यक है? अथवा दिया है, नाप लेने की विधियों का सविस्तार वर्णन कीजिए। चौंतीसवां है, सबसे लास्ट क्वेश्चन है, रोगी का आहार तैयार करते समय किन किन बातों का ध्यान देना आवश्यक होता है? विस्तृत वर्णन कीजिए। यानी जो रोगी का जो आहार होता है तैयार करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान देना आवश्यक होता है, विस्तृत वर्णन करना है। तो फ्रेंड्स ये रहे आपके बोर्ड एग्जाम के मॉडल पेपर, यानी कि कक्षा दस का गृह विज्ञान। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर किसी भी सब्जेक्ट में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, एक परसेंट की भी प्रॉब्लम हो, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाके वहाँ पे हमें बता सकते हैं और मैं वहाँ पे आपका पूरा का पूरा प्रॉब्लम सॉल्व कर दूँगी।